बुलंचहर के जिला अस्पदाल की सरकारी अंबुलंस को धक्का लगाते नज़र आए कर्मचारी और तीमारदार मरीज को दिल्ली के राम मनोर रोही अस्पदाल में भरती रिफर किया गया एंबुलन्स स्टार्ट नहीं होने पर कर्वचारी और तीमारदार एंबुलन्स में धक्का मारते नजर आए लखिम पूर किरी में जर्मतिन के अफसर परावै तमंचे से फाइरिंग बुधने के काटने पर की गई मुरादाबाद के सलेमपूर सराय गाउं में दवा लेने के गई लिये गए युवक की मेडिकल स्टोर संचालक से धड़ब हुई स्टोर संचालक की बाइप पर हाथ रखने से हुआ विवाद दोनों तरफ से चले लाटी दटने सलेमपूर सराय गाउं में वे विवाद दिनलिया सामरदाइक रूप एक पक्ष ने गाउं के शी मंदिर में घुसकर तोड़पोड की मंदिर की मूर्टी को गिराने का वी आरोप मंदिर के पास पुलिस और पीएसी के जबान तैनाथ 14 पर केस दर तीन गिरुसता है बरेली में दबंगो के होंसले बुलंद घर में घुसकर महिला उसके बेटे के साथ मारपीत की कई शादी के बाद पंचार को लेकर गुआ पेबाद घटना का वीडियो वाइरल बिडियो वाइरल होने पर पुलिस ने लिया संग्यान दस लोग के खिलाब के इस दर्थ पुलिस ने मौकिस दो तमन्चे बरामत के उमरिया गाउं का मामना बिजणोर में लगे मेले में मंचले ने लड़की के साथ छेड़ खानी की है लोगों ने मंचले को सिखाया सबाथ जम कर की थुनाई मुराथाबाद के मुगलपुरा इलाके में दो पक्षों में मारपीट सीसी टीवे में कैद गूई मारपीट के तस्वीरे माचिस मांगने को लेकर गुआ था शुरूब बाद सानी लोगों ने पत्राव करने का भी लगाया हर्दोई में दुकान मालिक महिला ने किरायतार दुकानदार की पिटाई कर दी मारपीट का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल दोनों के बीच चल रहा है विवाद कोट में है केस वांदा कोट परिसर में वकीलो और पुलिस कर्वियों में तीखी रोंप्रोक आरूपी बख्ष के बचाओं में उत्री बार असोसियेशन का पुलिस कर्वियों पर मारपीट करने का पुलिस कर्वियों पर महिलाओं और छोड़े बच्चों के साथ की मारपीट वकीलों ने लगाया आरूप का पुलिस कर्वियों न ठाने ले जा कर दी थर्ड डिग्री आरूपी और उसके अध्यावक बेटिक बिटाई का अपने साथ आय कर्मी से उतरवाई शू कबर कर्मजारी से शू कबर उतरवाने का वीडियो बार पंदरमई रईवार को फिर शुरू होगा ग्यानवापी मस्जिद के सर्वे का काम पहले दिन चार कमरों का किया गया सर्वे हिंदु पक्ष का रावत तहकाने में कलपना से मिला जादा मुस्लिम पक्ष का वयान पुराने जमाने के पत्तर पर खड़ी मिली इमार बारण असी की ग्यानवापी मस्जिद में तहकाने में पहले दिन सर्वे का काम पूरा हुआ कोड के आदेश की मताबिक सुभा आठ बजे से बारा बजे तक की गई सर्वे की कारवाई पहले दिन तहकाने में चार कमरों में सर्वे किया गया पस्मी दिवार की वीडियोग्राफी हुई इस दोरान मस्जिद परिशर में दाखिल हुए सभी लोगों के मोबाईल फोन दमा करा लिए गया यानवापी मस्जिद में बाबन लोगों की टीम ने सर्वे किया कोड कमिशनर अजे मिश्रा की माँजूदगी में सर्वे पूरा किया गया इस दोरान भारी सुरक्षा बल भी मौजूद रहा सर्वे पूरा होने एक बाद वारान सी के बुलिश कमिशनर रेस सतेज गड़ेस ने का पहले दिन सर्वे की कारवाई सबसल बूरी हुई कल भी सर्वे की कारवाई जारी रहे यह बताना चाहरे है कि आज की कारवाई पूर्ड कमिशनर के द्वारा पूरी की गई है कल भी यह सर्वे जो है जारी रहे गा सुरक्षा के पुखता इंत जाम किये गए तो आदर्ष माहौल में आज की कमिशनर की कारवाई पूरी हुई है यानवापी परिसर में इस सर्वे की दौरान रहे सुरक्षा की बुखता इंतसाम तो पहर एक बजे तक गेट नमबर चार के रास्ते में मौझूद दुकाने भी बंद रही पी एसी के नौ कंपनिया, बारहसों सिविल पुलिस के जवान और कमांडू भी तैनात रहे पहले दिन के सर्वे को लेकर हिंदू पक्ष ने कहा प्रशासन के सयोग के निस्षे निष्पक्ष रूप से किया गया सर्वे कहा कुछ ताले तोड़े गए, कुछ ताले खूले देखे कुछ ताले खूले गए, कुछ ताले तोड़ने बड़े, दोना ही चीजिए थी जब्रशासन के सर्वे को लेकर हिंदू पक्ष के वकील सुभाष नंदन चतुरवेती का बड़ा दावा कहा सभी साक्षे हमारे पक्ष में जानवाफी मस्जिद पे सर्वे पर AIMIM के राश्ट्री अध्यक सतुरवेसी ने फिर उठाए सवाल कहा सर्वे पर कूड का आदेश गलती आदेश 1991 एक्ट का उलंग हन हम यह मानते हैं कि कोड का फैसला घलत है इसलिए कि कोड ने पारलिमेंट के एक्ट को फॉलो नहीं किया और कोड ने सुप्रीम कोड का जज्जमेंट जो है बाबरी मज़े टाइडियल सूट का जिसमें यह कहा गया है कि इसलिए मसला सुप्रीम कोड में गया है और सुप्रीम कोड की सुनवाई करेगा असत्तु दिन ओवेसी के बयान पर भार्षपा ने पलटवार किया है भार्षपा प्रवक्ता राकिश्तिर पाठी ने कहा है कि ओवेसी सामप्रताइक सौहार्थ विगारने की कोशिश कर रहे है मुख्यमंत्री योगी आदेत नाथ से मिले हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्योनात अरकेलर गवर्नर के साथ उनकी पत्ती ने भी सीम योगी से सस्टा चार पीट की लखनो में रक्षावंधी राजनासी ने फ्रबुच जन्रो संग संबात कारकर में हिस्सा लिया अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को लेकर जताई नराजगी भरी सभा में 104 किलोमेटर लंबे रिंग रोड के अधूरे काम पुलेकर लापरवाही पर पटकार लगाई कहा जल्द पूरा होगा प्रोजेक्ट तीर्थ यात्रियों की हो चुकी है मौत अग्वाल अंसारी ने कहा मुस्लिन भाईयों के साथ करेंगे राज ठाकरे का एध्या दोरे का विरोध ब्रेजभूशन सरान सिंग ने अध्या साथू संतों से मागा समर्थ मुरादापाद के मदर्सा, अरेभिया, जामे उलह रहा है रास्ट्रगान, मदर्सा संचालकूर की मताबिक यहां पहले से होता है रास्ट्रगान, सुभा की दुआ के साथ रास्ट्रगान का जारी हुआ था देश यूपी सरकार के लिन देश पर सभी मदर्सों में राश्टगान शुरू, अलिगड के रविया तामिल मेला सु दर्सी में बच्चों निगाय राश्टगान, क्लास शुरू होने से पहले बच्चे राश्टगान काते हैं, फिर पढ़ाई शुरू करते हैं मुझफण अगर के मदर्सों में राश्टगान की शुरूबात कर दी गई है, वही मदर्सों के संचाल को का भी मानना है कि मदर्सों में राश्टगान गाने से बच्चों की भीतर देश पक्ति का जज़बा पैदा होगा भराईश के मदर्सों में विसुबसादवेश राश्टगान की जुरूबात की गई, सीम योगे के मिर्देश का सभी मदर्सों में राश्टगान गाया गया, इसे पहले मदर्सों में उर्दू के नजब सारे जहां से अच्छा गाय जागा अग्रा के मोहिन उल इसलाम मदर्से में बच्चों ने पहले राश्टगान गाया, इसके बाद मदर्सों में पढ़ाई शुरू हुई, यूपी अल्प संख्या कायो के अध्यक्ष अच्छपाक स्यफी ने भी राश्टगान में हिस्सा लिया अम्रोहा में जलशर्ती मंत्री स्वतंतर देव और राज्यमंत्री संजीव कुमार ने दलित के घर खाना खाया, जोया कस्वे में दीपक ज्राटव के घर दोनों मंत्रियों ने पोटन किया सीतापूर के जिलास पताल में आठ माँ के बच्चे की इलाज के दौरान मौत हो गई, परिजनों ने इन्जेक्शन के दो घंटे के बादी बच्चे की मौत तारू लगा है तिरी जिल के जलदल मौत से वेक्ती का पाज घंटे की कड़ी मशक्त के बाद रिस्क्यू कर निकाला गया, चिन्याली सौल के बल्डोग के रहने वाला बता जा रहा है ग्रामीड आफदा प्रबंधन और रिस्क्यू टीम पुलिस ने रिस्क्यू गिया उन्नाव में लखनौ आगरा एक्स्प्रेस वेपर सड़क हाथसा हो गया, लखनौ से दिल्ली जा रखी, स्लीपर बस डिवाइडर से जाकर टकरा गई और पलट गई, बस में सबार्टी सबार्यों को आई ठोटे बस के ड्राइवर खुनीन की जबकी आने से हाथसा हुआ, गायलों को यूपीडा और और आज पुलिस ने पीएट सीम बरती कराया मेरत में कलेक्ट्रेट के बचरद भवन में लगिया आगजीम कारयले के सामने हैं बचरद भवन, आग लगने से मची अफरात अपनी शॉट सर्किट बताय जा रखी है आग लगने की बच्छा, दमकल विभाग ने आगपर काबुपाया मृतक का अपने दोस्की बेहन से चल रहा था प्रेम प्रसंग शादी की बात करने पहुंचे युवक को लड़की के परिजनों ने शादी कराने से इंकार कर दिया था जिसके बार नाराज युवक ने खुद पर पेट्रोल डालकर आग लगा ली थी अमिरपूर में अज्यात कारणों के चलते कच्चे माकार में लगी आग माकान सहिद ग्रियस्ती का समान जलकर राग रामिरन कडी मुशकत के बाद आगपर काबु पाया मौदहा को तवाली शेदर के अर्तरा गाउं का माम प्रसंग दोनों के शभों को पूस मौसं के लिए अलेगार के टबल इलाके के नूरपूर गाव में किसान को अवारा सांड ने हमला कर मौत के खाट उता रा इस दौराण दुदर कुमरियलाबी साड़ के अबने बुडी तरे के सक्थ में हुई कई लोग धाया फीली भीद में संदेख्त परिस्तियों में किसान की गोली लगने से मौत हो गई खेत की डखवाली करने आय था किसान मृतकिसान के पास ते अबैर्द तमंचा बरामत कज नाचो का पाने से परिशान होकर किसान ने खुब तुमारी बूली पूलिस ने घटनासल का मुआयना किया शाबास गाउं का है मामला प्रशासन की तरफ से पानी का विकिया गया बदोबस्त प्रयाग राज में करोड़ो रुपय की साइबर शगी करने वाले अंतराजी गिरों का खुलासा हुआ है साइबर क्राइम पूलिस ने तीन थबो को गिरफतार किया है फरजी वेबसाइट बना कर सरकारी योचनाओं के नाम पर करते पित अगी कासगंज में धाबे के मालिक की काली करतूर थाना खाने आए ग्राह को विवाद मित के बाद मारी है गोली शक्स की मौकी पर ही बॉन धापस अंचालक परा तलाश मुझुटी पूलिस पटियाली कोटवाली इलाके का मामला पुद्धम सिंगर के शांदीपुरी में शनिवार सुबा खनन विवाद को लेकर एक शक्स निभाजपा नेता और खनन कारोबारी संदीप कारकी को गोली मार्दी कि इच्छा सुताल से रुद्पुर पोज़े संदीप को डॉक्र सम्रित गोशित किया पुलिस ने शव को पुष्टमाटम गिली भेजा है मुझबर नगर पुलिस ने शनिवार को लगवग 50 लाख उर्पे की कीमत का अवैद शराब का जखीरा बरामत किया है पीडित महिला ने समासेविय और केंदरी मंत्री मुक्तार अब्बास नक्वी के महन फरात नक्वी सिंगीतर ठाने में शिगाए हमीरपुर में नब्वे वाहित की धारदार हत्यार से हत्या कर दी गई हीज की मांग पूरी ना होने पर पती सहित सस्राज जनूपर हत्या का अरोप लगा है मौके पर पहुंची पुलिस ने वार्दा स्थलका जायसा लिया और शक्त पोस्ट मॉटन के लिए भीजा गासेबाद लोनी शेतर के पचाईरा में हो रहा अबैद खनन खनन की कई वीडियोज बाइरल कुए हैं पूर बीजेपी विधायक रूप चौधरी ने ट्वीट करके इसकी शिकायत की प्रिशासन ने इसे पुराना वीडियो बताया गासेबाद के थाना साहिबाबाद शेतर में शालिमार गाडर में महिला से चेन तोड़कर भाग रहे लुटेरे को पब्लिक ने पकड़ा और इस दरान जम कर पिटाई की पुलिस को सौपगा जासे नगर निगम ने करोडों की जमीन पर बने अवैद निर्मान को ध्वस्त कर दिया पूर्व पाश्यद गुल्षन यातव ने करा रखा था ये अवैद कबजा नगर निगम की जमीन पर बनाया था मकान इस्ट्री कीटर पर दर्शेतर शनुमों कदमे पूरे मलसी हाजी अकबाल को हाई कोर्ट से मिली बड़ी रहत हाजी अकबाल से में चारो बेटों को मिली जमानत हाई कोर्ट ने हाजी अकबाल पर सीजर की कारवाई को भी रोका हाजी अकबाल पर गैंश्कर के तहट प्रशाखन कर रातर कारवाई साहरन कुछला प्रशास कड़ प्रियाग में भारी बारिश का पानी बना मुस्रीवत का सबब लोगों के घरों के अंदर घुसा बारिश का पानी नगर पालिका पर लगाला परवाही का रोग तो भावित लोगों ने प्रशासन से की सुरक्षा किना मेरत में आशा जोती केंद्र में राज्य महिला आयू की उपाध्यक्ष का और चक निरिक्षन आशा जोती केंद्र से नतारत मिली सेंटर मैनेजर आरते त्यागी सेंटर आने की बचाए वे घर से चला रही थी केंद्र डीम ने जाच बढ़ाई गासेपुर के दिल्दार नगर में रहने वाली सुभा देवी ने चन सुनबाई के दोरान डियम के सामने लगाई गोहाद यहाँ भू माफिया पर लगाया पुष्टैनी जमीन पर अवैद कब्जा करने का आरोप डियम ने मदद का भरोसा दिया कानपुर में पुलिस कमिशनर के आवाज पर जाकर बैठा पेड़त बुदूर अपने सरीर पर लिखा भी मैं जिन्दा हूँ बेटे की मौद के बाद बहुने बुदूर को काज़ों मृत गोशित कर दिया और प्रपरटी बीच दिया मुंडका में मेट्रो स्टेशन के पास इमारत में आग का तांटब दिखाय जहां 27 लुकों की जलकर मौत हूँ गई गई आग के खटना इमारत की पहली मंजिल में शाम चार बज़े से बढ़के जिसके बाद आग में फैलते वे पूरी इमारत को अपनी चपेट में ले लिया तकरीमान 8 गंटे चला रेस्ट्यू ऑपरेशन बिल्डिंग में बीना इनोस्ती धड़ले से चल रही थी कमपनी चश्मतीदों की माने तो जिस वक्त आग लगी उसके बाद शीशा तोर कर काफी सारे लोग जान बचाने के लिए उपर से ही कूद गए पुलिस ने कई लोगों को स्थाने लोगों की मतद से रेस्क्यू भी किया आग लगने की कारणों का फुलास अरेगी